स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel market scientist में। और कुछ काम की वजह से थोड़ा बिजी था, जिसके कारण दो दिन से Market Update नहीं आ रहे थे। अगेन आज डिस्कस करेंगे और इस एपिसोड को आगे बढ़ाएं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि 9 पीएम को आज रात में 9 बजे 9 पीएम को एक लाइव क्लास होने वाला है, जहां जो भी आप लोग हैं सभी लोगों को WhatsApp और टेलीग्राम के थ्रू लिंक शेयर कर दिया जाएगा, जहां अगर आपको वीकली जो भी प्रॉफिट आपका बनता है उसका 30% शेयरिंग रहेगा और अगर लॉस होता है तो आपको कुछ भी चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं है। इसी पे डिस्कस करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को क्वेरी आ रहा था और कभी हमने जो 20-30 के हैं उनके लिए कुछ भी सर्विस नहीं रहा था। इवन आपने टेलीग्राम के कॉल को अगर फॉलो करा है और आपको लगा है कि मेरी मार्केट के अंदर जो एक्यूरेसी है वो औरों से बेहतर है, मैं कुछ बेहतर कर पा रहा हूं, तो इस लाइव क्लास को ज्वाइन करेंगे, जहां आपको सारे टर्म्स एंड कंडीशन बताए जाएंगे कि किस प्रकार से ट्रेड करना है और कैसे आपको प्रॉफिटेबल बनाना है। यही मेरा मेन उद्देश्य है और मैं हमेशा से कहूँ कि मेरा मकसद है कि जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं उनको लॉस से कैसे बचाया जा सके। तो इंटरेस्टेड लोग 9 पीएम में ये गूगल मीट के थ्रू ये मीटिंग होने वाली है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जहां सभी चीज़ों पे बारी-बारी से डिस्कस किया जाएगा। तो डिस्कस करेंगे कि निफ्टी और बैंक निफ्टी के क्या आउटलुक लग रहे हैं। सबसे पहले बैंक निफ्टी को देखेंगे। निफ्टी और बैंक निफ्टी देखें तो एक दूसरे के कंपेरेटिवली, जहां निफ्टी कंटिन्यूअस स्ट्रॉन्ग, जहां हमने बैंक निफ्टी को देखा कि बैंक निफ्टी कंटिन्यूअस स्ट्रॉन्ग है, वहीं अगर निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में एक वीक ट्रेंड देखने को मिला है। निफ्टी को हमने एक वीक ट्रेंड देखा है, जिसका कारण रहा आईटी लगभग क्रैश हो चुका है, जिसके कारण ये ट्रेंड काफी डाउन ट्रेंड रहे हैं। यहां देखेंगे आप पाएंगे कि जो बैंकिंग इंडेक्स है वो कंटिन्यूअस आउट परफॉर्म करते हुए दिख रहा है और हमने आपको कहा भी ये जब तक इस चैनल के लाइन को फॉलो कर रहा है तब तक के लिए व्यू बुलिश है। यहां देखेंगे कि कल के क्या आउटलुक लग रहे हैं। सबसे पहले देखेंगे कि आज जो मार्केट का ओपनिंग रहा था, यहां आप देखेंगे और आसानी से समझेंगे, ये <clears throat> यहां देखेंगे ओपनिंग रहा था, थोड़ा बहुत वीकनेस दिखी, लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा ल-, मैं श्योर था कि ये डाउन ट्रेंड नहीं है। और यहाँ हमने पेड कॉल में और टेलीग्राम पर भी कॉल दिए, जो देखेंगे मल्टीबैगर कॉल बना और नियर अराउंड 300 पॉइंट्स मिले। और जब भी देखेंगे कभी भी इंडेक्स में एक डाउन ट्रेंड दिखे लेकिन वो सस्टेनेबल नहीं रहे, और ये जो एक ट्रेंड था 43,400 का जो एक सपोर्ट था वो मेजर सपोर्ट था, तो ये एक पूरा ट्रेंड मिला। अगेन यहाँ देखेंगे कंटिन्यूअस जो बैंक निफ्टी में रिजेक्शन है वो 43,800 है और इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो 44,000 और 44,200 तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। तो कल के मार्केट के आउटलुक को डिस्कस करें, यहाँ देखेंगे ये कंटिन्यूअस सपोर्ट रहा है, जो रेजिस्टेंस रहा था और ये रेजिस्टेंस रहा है।
जिस प्रकार से यहाँ एक वन साइडेड ट्रेंड रहा, यहाँ नीचे आया और मार्केट देखे तो अपर लेवल में ही कंसोलिडेट होते हुए दिखा है और ये इस बात का इंडिकेशन है कि bank NIFTY काफी स्ट्रांग है। कल के लिए डिस्कस करेंगे जो क्लोजिंग रही है, यहाँ आपको मैं दिखाऊं कि जो क्लोजिंग रही है उसके आसपास थोड़ा वेट करें और मार्केट को thirty forty three thousand six hundred is a major support और इस सपोर्ट को अगर रिस्पेक्ट करता है, यहाँ कहीं भी कंसोलिडेट होकर के इसको ब्रेकआउट करता है तो जो भी सेलर यहाँ पे है या तो उसका एसएल जाएगा या वो पोजीशन से आउट हो जाएगा। रेजिस्टेंस ऊपर कुछ भी नहीं है। Forty three thousand seven twenty के ऊपर मार्केट जाता है तो 800 के टारगेट के लिए जो स्कैल्पिंग करते हैं वो आएंगे और 800 को ब्रेकआउट करता है तो यहाँ से 400 500 पॉइंट्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं। तो कल के लिए व्यू बुलिश है और शॉर्ट तब तक नहीं करेंगे जब तक ये डाउन साइड में forty three thousand six hundred is a major support, अगर यहाँ से अगर ब्रेकडाउन होता है, इस लेवल को ब्रेकडाउन करता है तभी शॉर्ट आएंगे, जहां 200 पॉइंट यानी 43,400 का डाउन साइड टारगेट होगा। तो सिंपली 43,720 के ऊपर जाएगा तो आपने कॉल लेना है, जहां पहला टारगेट 800 और दूसरा 44,000 प्लस का लेवल दिखेगा। डाउन साइड में 43,600 के लेवल को ब्रेकडाउन करे तो पुट के लिए आना है, जहां 200 पॉइंट्स तक के टारगेट आपको डाउन साइड में दिखेंगे। इसके साथ ही हम डिस्कस करेंगे निफ्टी को। निफ्टी का चैनल देखें तो कंटिन्यूअस, जैसा हमने कहा कि bank NIFTY अपर साइड और निफ्टी लोअर साइड ट्रेड कर रहा है। इस समय आज हमने क्या देखा कि एक मेजर ब्रेकडाउन रहा। यहाँ देखेंगे एक गैप डाउन के बाद एक मेजर ब्रेकडाउन रहा और जिस प्रकार से 18,400 के लेवल के आसपास को रिस्पेक्ट किया, यहाँ से कंटिन्यूअस ट्रेंड रहा, यहाँ से फिर एक गिरावट दिखी और अगेन जो मार्केट का क्लोजिंग रहा वो देखेंगे शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस के आसपास का रहा है। यहाँ मैं आपको अगर टेक्निकली दिखाऊं तो आप पाएंगे कि ये जो 18,500 का लेवल है ये शॉर्ट टर्म का रेजिस्टेंस है। पहला रेजिस्टेंस, दूसरा रेजिस्टेंस, तीसरा रेजिस्टेंस, चौथा रेजिस्टेंस, फोर रेजिस्टेंस को यहाँ ऑलरेडी स्टॉक ने झेल रखा है। तो कल के लिए याद रखेंगे 18,520 के लेवल को यहाँ थोड़ा बहुत भी यहाँ समझेंगे कि अगर यहाँ कहीं भी कंसोलिडेट होता है या नीचे खुलता है और खुल करके 18,520 के लेवल को ब्रेकआउट करता है तो यहाँ 100 पॉइंट यानी 18,600 तक के लेवल दिखेंगे और एसएल 18,500 का एसएल लेंगे। यहाँ देखें तो ये एक रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ एक छोटा सा एसएल लेंगे 20 पॉइंट्स का मैक्सिमम और यहाँ से 100 पॉइंट यानी वन इस टू फाइव के रेशियो में यहाँ पे एक ट्रेंड आपको दिख सकता है। लेकिन इसके वाइस वर्सा याद रखेंगे, डाउन साइड में 18,480 के लेवल को ब्रेकडाउन करता है नीचे के साइड, तो फिर ये जो लो बना है 18,360 इसको अगेन रिटेस्ट कर सकता है, लेकिन चांसेस काफी लो हैं, व्यू काफी बुलिश है। इसके साथ ही देखेंगे विप्रो।
विप्रो आईटी स्टॉक के कंपैरेटिवली काफ़ी स्ट्रांग दिख रहा है और यहाँ से एक वन साइडेड चैनल दिखा था। यहाँ देखेंगे एक कंटिन्यूअस चैनल को फॉलो करा 416 के प्राइस से ब्रेकडाउन हुआ और अगेन ये जो सपोर्ट देखेंगे ये एक मेजर सपोर्ट है और अगर ये स्टॉक 390 के लेवल को रिस्पेक्ट करता है तो अगेन एक अप ट्रेंड आपको 415 20 तक के लेवल्स का दिखेगा और आईटी में कंपैरेटिवली अपने पीयर्स के ये स्टॉक बेहतर ट्रेड करते हुए दिख रहा है। यहाँ देखेंगे वर्ज ऑफ ब्रेकआउट पे एचडीएफसी बैंक दिख रहा है। यहाँ देखेंगे रेजिस्टेंस जो बन रहा था वो सपोर्ट बन रहा है। हालांकि एक लोअर टाइम फ्रेम पे डाउन ट्रेंड तो दिखा, लेकिन अगर ये 1640 के लेवल को रिस्पेक्ट करता है तो यहाँ से 1670 और 1720 तक के लेवल्स भी अपसाइड में दिखेंगे। और ये ट्रेंड लाइन देखिए कंटिन्यूअस रिस्पेक्ट होते हुए दिख रहा है। ये ट्रेंड लाइन को कंटिन्यूअस स्टॉक रिस्पेक्ट कर रहा है। यहाँ ब्रेकआउट इस लेवल को सस्टेन करता है 1640 को, तो ये ट्रेंड काफी कंटिन्यू दिख सकता है। आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। इसके अलावा भी कुछ क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।